नमस्कार दोस्तों मेना नाम रंजीत है और आप देख रहे हाउस सोल प्रोड़क्ट जीरो टू दोस्तों आज की वीडियो हम देखेंगे कि किस तरह आप हाइड्रेट जेल को बना सकते हैं हाइड्रेट जेल यारनी आपके फेस पे लगने के बाद ये जेल जो है आपके फेस पर फेस्ट पर सब्सक्राइब कोई यूज कर सकते हैं उसकी कोई दिखकत नहीं होती है लेकिन यहां पे फेस्के लिए यूज़ किया जाता है यहाँ बेनिफिट आपको पता ही है कि बहुत अच्छा होता है बहुत से बेनिफिट उप्रवाइट करता है हमारे फेस्ट लि पर आने का अगर नहीं जानते हो तो मेरे चैनल पर जरूर चले जाए कि आप देखेंगे तो वहां पर आपको वीडियो मिल जाएगी मेकिंग की उसे आप देखके अलवेरा जेल को बना सकते हैं तो इस वीडियो को सुरू करने से पहले करता हूँ आपसे एक रिक्वेस्ट कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह के बिजनेस आइडिया और प्रोड़क्ट इलेटेड इंफ उस ट्रेनिंग को करने के लिए चाहे वो क्लिनिंग की है चाहे वो कॉस्मेटिक की है मैं क्लिनिंग में 10 रुपे 12 रुपे में पर लिटर में हैंड वोज डिस वोज जैसे प्रोड़क्ट को करवाता हूँ और इसी तरह जो जेल होते हैं क्रीम बेस होते हैं लोशिन बेस हो क्लिनिंग की और मुंबई में 6 तारीक को क्लिनिंग की और 7 तारीक को कॉस्मेटिक की ट्रेनिंग होगी ट्रेनिंग में दोस्तों जो भी प्रोडक्स में कवर कराऊंगा इसी तरह कवर कराऊंगा बहुत ही मिनिमम रेट में आपको प्रोडक्स बनना सिखाया जाएगा इतरह म minimum rate में product बनते हैं, क्या effect करते हैं और क्या quality के products बनते हैं, कौन से skin के लिए, cosmetic की बात की जाए तो और cleaning की बात की जाए तो उसमें जो भी products बनेंगे, वो भी 10 रुपे से नीचे बनेंगे, चाहे वो hand wash हो, dish wash हो, या floor cleaner या toilet cleaner हो, क्योंकि आजकल rate जो है market में cleaning products है या cosmetic products उसके raw materials क बहुत increase कर गया है, तो उससे कम rate में कैसे बनाना है, वही हम आप सीखने वाले हैं, आने वाले training में, जिससे दोनों training अगस्त में है, इसकी fees जो है cleaning की साढ़े 3000 और cosmetic की साढ़े 4000, training की पूरी details जो है, आपको मिल जाएगी, description में तो description जरू follow करें, जोस्तों इस products को बनाने के के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमारे aloe vera gel को ले लेंगे, aloe vera gel के बाद हम अलक से container लेंगे, जिसके अंदर हम glycerine पहले लेंगे, glycerine इसलिए लेना है, क्योंकि यह moisturizing का भी काम करता है, और हमारे scorbic acid को dilute करने का भी काम करता है, quantity measurement में आप द्यान से देखते रहें स्क्रिन पे आपको दिखाई देगी, मैंने यहाँ पे थोड़ा सा glycerine ले लिया है, इतना glycerine लेना है ताकि आपका vitamin C यानि ascorbic acid easily जो है, इसके अंदर mix हो जाए और यहाँ पे थोड़ी सी मात्रा हमको लेनी है ascorbic acid की, याद रखें दोस्तों, अगर ascorbic acid का pH maintain आप करना चाहें, तो कर सकते हैं trithenomine के साथ, इसगर pH maintain करने हैं, तो बहुत ही अच्छी बात होगी और फिर इस दोनों को हम mix कर देंगे, mixture को अब देख सकते हैं, पुरी mix हो गया है, और हम अपने aloe vera के gel में इसे डाल देंगे, और नॉर्मल aloe vera के gel को हम इस तरह mix कर लेंगे, और हमारा जो है product बनके ready हो जाता है, इसी तरह आप भी अपने products को बना सकते हैं, और इस तरह के container में भर सकते हैं, अगर आपको इसके अलावा colors की जरूरत हो, जो कि धन्यवाद